इस मिगल दो FORK कूलर के मोटर के बुछ रालने में प्रावलम आती है अगर आप कूलर के बुछ डालते में तो फूर दनी के बाद और अपने आप खुरन हो जाते हैं और उनमें पेल आ जाती है अगर है उपी मोटर के शाफ्ट और बुछ तह आप की मोटर देंगे और किस तरह से उसकी प्रॉपर फिटिंग करेंगे तो इस वीडियो को करते हैं शुरू और वीडियो शुरू करने से बोले बोलूँगा अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को कीजिए सबस्क्राइब साथ में बेल का इकन भी जरूर दोएए तांकि ज आते हैं वीडियो स्कार्ट झाल्यों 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 हेलो गाइज गुड इवनिंग वेल्कम स्वागत आपका हमारे चैनल पर तो गाइज आज का हमारा टॉपिक है कूलर की मोटर के बुश जल्दी क्यों खराब होते हैं और हम उनको कैसे सुदार सकते हैं मेरे पास एक कूलर की मोटर है काफी हेवी डूटी है इसमें मोस्ती प्रॉब्लम इन में आती है ने दिखिया जहां से ये टचिंग ले रही है पीशे वाला बुश अगर ये आगे से बुश खराब होता तो फिर जहां से टचिंग लेती ये पीछे से टचिंग ले रही है डैट मीन्स पीशे वाला बुश ये वबलिंग कर रहा है ये है इसका पीशेवाला बुश कुछ इस तरह से इसकी कंडिशन आप देख सकते हैं जे देखिए और कुछ इस तरह से भी है जे देखिए जे सारा टेड़ा मेड़ा किया हुआ है आपने एक बात का ख्या लगना है जब भी आपने इसको मोटर को बनाना है या इसके बुश डालने हैं सबसे बहले ये कवर को आपने सीधा करना है इचे देखिए जैसा ये है कवर किसी ने बुश इसके लगाए नए ही है लेकिन बड़िया तरीके से नहीं लगाए सब टेडा मेड़ा किया हुआ है सो आज मैं आपको बताऊंगा बुश और शापट इसके दोनों आपने कैसे चेंज करने हैं और सईव ये क्या है किस से आपके बुश जो जल्दी खराब होंगे किस से आपके बुश जल्दी नहीं खराब होंगे प्रॉपर भी बताऊंगा एक तो बुष खराब होने की वज़ा आपको साब बता दी है कि ये कवर जो टेड़ा होता है जब ये टेड़ा होगा तो इसका बैलंस नहीं बनेगा एक साइट से बुष टेड़ा रहेगा और उससे जो है लगाता डजिंग वो लेता रहेगा और बुष भी जल्दी किसेगा एक वज़ा तो यह होगी दूसरी वज़ा जो होती है अंदर जो नमदा है इसका आपने उसको कंपलसरी चेंज करना है जब मोटर गरम होती है तब उसका जो ऑईल होता ना वो सूक जाता है जब ऑईल सूक जाता वो ग्रीस की तरह बन जाता फि बुष के अंदर चोटे चोटे आप कभी गौस से देखना बहुत ही ब्रीक शुराक होते हैं कभी उसको प्रेस करके देखिए उसमें ब्रीक उसमें शुराक होते है उन्हीं सुराक से बुष को शावट को ऑईलिंग रेगुलरी नमदे से जाती रहती है जब आपका जो नम बुष का नमदा जो है उसको जुरूर चेक करें सो अभी यह हम निकालेंगे यह वाली रिफ्टे इसके लिए हम सेंटर पंच यूज कर सकते हैं मैं पहले ग्रेंडर से भी रगड़ देता हूं उससे भी रगड़ी जाएंगी अप यह अन्य था आप सेंटर पंच चो हमारे सेंटर पंच से बहुत ही सानी से आप निकाल सकते हैं हम भी इसी का यूज करते हैं पहले देखते हैं सो गाइज यह है सेंटर पंच कुछ लोग इसको सुंबी भी बोलते हैं सुंबा भी बोलते हैं इससे मैं निकालूंगा आज वैसे तो मैं mostly cutter से ही निकालता हूँ grind करके लेकिन आपके लिए आज मैं इसी से निकालूँगा आपने एक बात का दियान रखना है कि जो चोट मारनी से बिलकुल इसके center में रखके मारनी है तब ही जे निकलेगा जानी से ओर झाल इसके निकालने में थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लगता है कटर से यह एक मिनिट में ही निकट जाता है जी देखिए इसका ताम याम बाहर आ रहा है मैंने आपके समझाने के लिए आपके सेंटर पांच से निकाले हैं कि अब करका दो यह वह एक है अब से पहले इसको थोड़ा सीधा करते हैं कि अब है कि अब है आप कर दोस्तों जी हो गए हमारा कवर सीधा अभी ये देखिए क्या खराबी है इस में क्यों बुश जल्दी खराब हो ये देखिए आप देख सकते हैं जहाँ पर ग्रीश सब बन गया है गर्म हो गये इसने मोगल ला को पिगला दिया ये बन गया ग्रीश सेम जे बुश की कंडिशन देखिए इंचे देखिए आप बुश की कंडिशन क्या बनी हुई है और साथ में इसको भी देखिए इंचे सब चीज़ें देखिए आप इंचे रखती मैंने मोटर इंचे रखती है इसका ताम जाब इंचे को दोस्तों जह देखिए बुश का जहां से देखिए जहां से कितना हीट हुआ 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 है आपको शायद थोड़ा क्लियली दिख रहा होगा कि जहां से कितना अंदर से गिसा हुआ है लगान चैया जो दोस्तो जो साफ करना है कि इस प्रिंग भी साफ है कि अब इस सप्रिंग अपने बिल्कुल चेक कर लेना है अगर यह टेड़ा मेड़ा है तो इसको सही किजिए अगर आपका स्प्रिंग भी टेड़ा हुआ तब भी आपका जो बुश्य प्रावलम देता रहेगा तो इसको भी अगर प्रॉब्म है खराब है तो आप इसको चेंज ही कर दीजिए जो कोई महेंगा नहीं होता पाइंच-दस रुपर की चीज है इसके लिए रिस्क लेना तो इसको भी अगर खराब लग रहा है तो चेंज जुरूर कीजिए कि मार्किट में अविलेबल होते हैं यह असानी से मिल जाते हैं कि अगरे कि सुगाइज सबसे पहले आप बुष्ट डालेंगे कि यह बुष आप चाहें तो मेरी तरह से इसको भीगो के रखिए यह आज का स्पेशल टिप्स अगर बुष्ट को लॉंग टाइम चलाना है तो इसको भुगो के रखिए कि फिर यह काफी ज़्यादा चलेगा और आज का दूसरा टिप्स इसको जुरूर चेंज कीजिए इसी के उपर इसकी लाइफ होती है कि अल चे उपर तो बॉंग मनना Uran्ग कि दोनमने उपराईब टोब के स्वेशEPर अगर कि फिर इसको लाईम और थर्ड बात दोस्तों यह होती है आज का तीसरा टिप्स यह है यह बुश होता है इसको आप मैगनेट लगा के चेक किजिए जो सही बुश होगा कमपनी का वो मैगनेट नहीं पकड़ेगा अगर जो लोकल बुश हुआ देशी बुश हुआ तो उसको जो मैगनेट है पकड नहीं होता है उसमें गन मैटल होता है गन मैटल जो होता है उसके बारे में डेटेल में बताता हूं एक दातू होती है दातू जो मैटल होती है गन मैटल वो एक दातू होती उसको मिक्स करके उसका कॉंबिनेशन बनाया जाता है इतने परसेंट इसमें लेड है इतने परसें बुछ से बनाइजाता है इसे लोहा होता है इसमें जहां पर मोगलल आप देंगे और नहीं होगा जहां इदर नहीं जाएगा इदर ही रहेगा लेकिन जो बुश होता है जो गन मेटल इसमें ऐसी होती है कि जहां पर हम अगर मोगलल डालेंगे उसको थोड़ा से गरम होगा जबी तभी जो फैलना शुरू हो जाएगा जब वो फैलेगा जहां से आर पर होखे इदर आ जाएगा और जहां पर इसकी मूवमेंट जो उसको स गन मेटल के होते हैं जब भी आप उसको मेगनेट लगा के देखेंगे कभी भी उसको मेगनेट नहीं चिपकेगा यह 100% शूर होता है और जितने भी अच्छे बुश होते हैं उनकी एक और खास्यत होती है उनका कलर जो होता है mostly golden होता है red नहीं होगा कभी भी जो लोकल अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक लोकल बुश आपको different साफ नहीं जरा जाएगा color में भी combination में different है quality में तो चली हो friends ये देखिए ये है एक local made bush और ये है branded bush आप इन दोनों में गौर से देख सकते हैं क्या बुश में फर्क होता है इस दोनों बुश में जमीन असमान का color का फर्क है ये देखिए ये red है और ये golden है कितना ज़्यादा difference है और quality में भी उतना ही ज़्यादा difference है अभी इसको चेक करके बताता हूँ आपको ये देखिए ये गैनमेटर का बुश है आप ये ऐसे magnet लीजिए ये जैसे ही आप इसक चलना शुरू हो गया जे slip कर गया जे इसको नहीं चिपकेगा जितना मर्जी जोर लगा लीजे जे नहीं चिपकेगा अलग हो गया और अब ही लगाते हैं हम इस बुश को जे देखिए जैसे हमने इसको magnet पे लगाए एक बार फिर से देखिए जे चिपक गया जे देखिए जे होती है असली और नखली बुश की पहचान जे जहां देखिए चिपक गया और जे गन मेटल का था जो जे कभी नहीं चिपकेगा जब भी आप बुश डालें बड़िया ही कंपनी कर डालें यह बुश डालिए कभी खराब जियोंगे यह लॉंग लाइफ चलते हैं यह है टिप्स जो कि हमारे चैनल पर आपको बताई जाते हैं और यूटूब में या कहीं भी आपको कोई भी ऐसे ब्रीक ब्रीक टिप्स नहीं बताएगा जहीं टिप्स जो होते हैं हमारे काम में सक्सेस्पुल होने के लिए बहुत ही ज़्यादा कामगार जेस सिद्ध होते हैं इनी से हमारी जो चीज़े हैं लॉंग लाइफ चलती हैं और हमारा नाम जो होता है पूरी दुनिया में होता है अब यह इसको मोगलल दे दीजिए जे नमदा जो है आगे भी हम आपको ऐसे टिप्स बताते रहेंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसको कीजिए लाइक और अपने फ्रेंड के साथ कीजिए शेयर इस तरह से नमदे को बिगो दीजिए इसको भी आप चाहिए तो बिगो के रख सकते हैं इसको अच्छी तरह स आपको चलता नजराएगा यह होगी बुश की इंफॉर्मेशन अभी इसको करते हैं फिट अभी इसमें हम रिफ्टे लगाएंगे आप चाहिए तो इसमें लोही की रिफ्ट भी लगा सकते हैं लेकिन मैं ज्यादा तर यह अलमीनियम की लगाता हूं मुझे बहुत बड़ी अलगती है इसको निकालना भी असान होता है लगाना भी असान होता है आपने इस कॉली को भी अच्छी तरह से सापके लेना है इसे देखिए इसे देखिए कॉली लग गी अभी यह रिफ्ट लगाएंगे हम और इसको आप इस तरह से रखिए सारे सुराक से सुराक मलाईए जैसे आपको लगेंगे आपके सारे सुराक सही है तब ही इसको आप लगा दीगे पेकरे फिट आपकी लग गी बुश को सीधा कर लीजिए किलिए मैं डताव पीजिए जैसे सीधाफ बुश कर से स्टोफ उड़ा हूँ किलिए रखिए Україम के लगे weए कोई भी कमपनी की चीज़ जो उसको कभी भी रुपेर करने में इतना टाइम नहीं लगता जितना लोकल मेड चीज में लगता है विकाउज इनका कभी भी साइज ही आज तक कंपलीट नहीं मिला बुश का साइज थोड़ा सा और होगा कवर का साइज थोड़ा सा और होगा थोड़ा थोड़ा करके काफी दिक्त हो जाती है अगर यह भी एकुरिसी दें अपने काम में तो हमारे मेकैनिक पाई काफी खुश हो जाए इन से पाई दूर पाई दूर जाता है इस तरह से आप सारी रखने लगाते जाएंगे पाई बुश चुका है इसी तरह से आपने दूसरा भुश भी ठोक लेना है दूसरा भुश ठोकने एक बार फिर से यहां मोगलल दे दीजिए क्योंकि मोगलल ही इसकी लाइफ है अभी हम चैंज करेंगे इसकी शाफट जो देखे शाफट की क्या कंडिशन हुई है यह पीछे से गिस कही है कि शाफट आप नकाल लीजिए ऐसे हम तो प्रैस पे निकलते हैं लेकिन आपके लिए ऐसी निकाल हूँ आज यह होती है शाफट जहां पर भी स्क्राइज ड़े हुए है इसी वज़े से यह खराब रहती है इस्वाट तो दोस्तों हमारी शाफट उक चुकी है शाफट उकते असमें आपने एक द्यान रखना है यह जो जहां पर किनारे बनेंगें आप देख रहे हैं शाफट इस साइ कट वाला जो लंबा साइज है इस तरब रखना है इसको उलटा नहीं लगाना इन्हीं से हवा मिलती है अंदर मोटर को और मोटर हीट कम होती है अगर मोटर कम हीट होगी तब आपका जो बुश है उसमें मोगलल कम जलेगा और उसकी लाइफ ज्यादा बनेगी कि अभी करते हैं इसको फिट फिर दखाते हैं आपको आगे वाला प्रसेस अपनी मोटर जिसको माज करेंगे फिट कि अभी करें इसे पहले शापड में जहां पर यह लगाएंगे आप दोनों साइट पर यह स्पेसल में लगा दीजिए यह वाशलें भी आप लगा दीजिए यह आपको अपने साफ से प्ले के साफ से एडियस करने पड़ेंगी कि अग्रिफ कि अग्रिफ कि अग्रिफ कि सॉरी कि देखिए हमारा गैब यू है रोटर मारा नीचे है वाच लें हम और डालेंगे जहां पर कि अधर को आपके ने स्केटर के साफ से सेट करना है कि अगा है जब साफ तो अगा ठीड़े ने साफ लें है कि अग्य ही अगा है कि अगा है यह अगा है कि अजिए कि अब फोड़़ा प्रवाइब लेकिन जब यह कवर पूरी तरह बैठेगा जिस्ट हो जाएगा कि पीशे वाले बुश्चों भी दोस्तों तेल दी दीजिए अग्योस्पैन है तो जहां से सुराक से निकाली है अगर कूलर की मोटर नर्मल है तो जहां से निकाली है यह एक्योस्पैन है है तो कूलर की मोटर है कूलर में लगा हुआ लेकिन यह एक्योस्पैन टाइप बनाए हुआ है इसको ब्लेड दूसरे लगे हुआ है झाल आपने यह स्लाई जरूर मिला लेनी है यह देखिए जहां पर छोटे वाले गैप है जहां पर और जहां पर देखिए यह बड़ा वाला गैप है छोटा वाला गैप इदर है इन दोनों को आपने सामने फेस करना है और यह जो मोगिलल की कीप है इनको भी सामने रख लेना है इसको हलका सा बंद करके आपने प्ले चेक कर लेनी है जहां देखिए कितनी ज़्यादा प्ले है थोड़ी से बाशने डाल देते हैं इसको हम एक बार फिर से खोलेंगे प्ले आपने जुरू सेट करनी है ऐसी फाइबर की बाशने दो और डाल देंगे इस प्रिसपिट करेंगे इस प्रिसपिट करेंगे प्रिफ प्रिख बातों। तो यह देखिए हमारी मोटर स्मूथली घूम रही है अभी इसको एक बार चला के देख लेते हैं तब फाइनल का देते हैं वीडियो बहुत जड़ा लंबा हो रहा है है वाइस हम आज वक्के अपने वरकिंग कांटर पार जटेखिए वही मोटर हमारे पास है जे अमने इसको लगाय कपैस्टर जे कपैस्टर की दो वायर है और यह ब्ल्यू वायर हमारी कॉमन हैं और यह दो स्पीड आइस की आई और लोग कि सबसे पहले इसको कि ऐसे लगागी शॉर्ट चक कीजिए कि सिरीज में चला के देखते हैं या डेट सेट कि गुड़ बॉई कि अधार मैं फाइनल कर देता हूं तांकि आपको अच्छी तरह से पताद चल जाए कि सो गाइज जे देखिए जे मोटर चल रही है कोई वाज नहीं कोई कुछ नहीं है कि फाइनली हमने इसको कर लिया है कंप्लीट सो इस तरह से आप अपने जितने भी बुश है मोटर के उसको आप कंप्लीट कर सकते हैं और बुश की लाइफ आप यो बढ़ा सकते हैं बुश होता है वह बैरिंग के प्रॉक्टिमेट इतना सिक्सेस्फुल नहीं होता लेकिन उसको अगर सही तरीके से डरा जाए तो इतना बुरा भी नहीं होता बुश होता है सौंडलेस होता है मोस्टी अकॉर्डिंग टू बैरिंग सो जैसे मैंने आपको वे बताया आप ऐसे एक बार ट्राइ करके जुरू देखिए मुझे पुरज गीन है कि यह बहुत ही सिक्सेस्फुल होगा आपके लिए बिकाज मैं भी ऐसी वे से बुश डालता हूँ कोई प्रॉलम नहीं आती सो मैं बीद करता हूँ आपके लिए भी सक्सेस्फुल होगा अगर आपको जे कुछ टिप्स अच्छे लगे हैं तो प्लीज इनको लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए और इस वीडियो को लाइक चुरू कीजिए तो चलिए फ्रेंड्स आज के फिर मिलें किसी ने टोपिक के साथ तब तक कर लिए थैंक्स टेक कियर एंड गुडबाई